और कॉंसोनेंट के बीच में क्या आंतर होता है अगर हम गौर से देखें तो भाविल हमारे पास पांच है उन्निस हमारे पास कॉंसोनेंट है और दो को हम सेमी भाविल के नाम से जानते हैं जिनें हम डबलू और वाई कहते हैं भाविल का उच्यारन स्वता होता है जबकि कॉंसोनेंट का उच्यारन भाविल की सहायता से होता है जब आप ए बोलते हैं ए तो इसमें कोई साउंड नहीं लेकिन जब आप सी बोलते हैं तो इसमें ई साउंड आ जाता है पहला अंतर दूसरा अंतर भाविल की संख्या मात्र पांच है, कॉंसोरेंट की संख्या 19 और सेमी भाविल की संख्या 2 जिने हम W और Y के नाम से जानते हैं, तीसरा प्रमुक बिंदु, यदि 5 भाविल और 2 सेमी भाविल अंग्रेजी की दुनिया से समाप्त हो जाए, तो फिर किसी भी सब्द का निर्मान नहीं होगा,